तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ सैमसंग A30s का एक नया फीचर के बारे में, या बोल सकते हैं गुड लक के एक नए मॉड्यूल के बारे में, जो कि सैमसंग A30s में आप सपोर्ट कर रहा है, जिसका नाम है मल्टी स्टार। दोस्तों इसमें आप बहुत ही अच्छा मल्टी विंडो की तरह यूज़ कर सकते हैं अपने मोबाइल को, तो बहुत ही काम का यह फीचर है। इसमें क्या क्या होता है और कैसे उसको यूज़ करेंगे तो आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताना हूँ नए फीचर के बारे में, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल के पहले गुड लक ऐप में। अगर आपको नहीं पता कि गुड लक को कैसे डाउनलोड करना है सैमसंग A30s में, तो उसके लिए मैंने वीडियो बनाई जिसमें मैंने बताया था सैमसंग A30s का नया फीचर आफ्टर अपडेट, तो वहाँ आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जाने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको मिलेगा सेकंड नंबर पर मल्टी स्टार, आपको उस पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करेंगे तो वो आपको गैलेक्सी स्टोर पर ले जाएगा और डाउनलोड या इंस्टॉल के लिए बोलेगा, तो आपको उसको डाउनलोड या इंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही आप उसको डाउनलोड या इंस्टॉल करेंगे उसके बाद वापस आपको अपने गुड लक ऐप में आना है। जैसे ही आप यहाँ गुड लक ऐप में आएंगे, इसको ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा इंटरफेस दिखने वाला है जो कि नॉर्मल है। तो यहाँ पर सबसे पहला जो नया फीचर या बोल सकते हैं सबसे पहला जो फीचर है यह है quick launch of the multi window. यहाँ पर यह है कि जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे, यहाँ पर आपसे दो चीज़ पूछेगा कि आपको क्या है मैं ओपन करना है, open in split view, open in popup view, और इसको कैसे यूज़ करते हैं। यहाँ पर क्या लिखा है, अगर आप इसको ऑन करते हैं इसके बाद जब भी press and hold the recent key to quickly access the multi window. अगर आप चाहते हैं कि ये जो भी ऐप अभी ओपन है आप इसको मल्टी वीडियो में ओपन करना चाहते हैं, मल्टी विंडो में, वो भी स्प्लिट व्यू में, तो आपको ये रिसेंट वाली जो टैप है उसको यहाँ पर क्लिक करके रखना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये मल्टी विंडो में ओपन हो जाएगी और साथ में आपकी कोई सी भी ऐप जिसको भी आप ओपन करना चाहते हैं वो सारी ऐप आपको यहाँ दिख जाएगी। जिसको भी आपको ओपन करना है आपको उस पर क्लिक कर देना है और वो वहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहला तो ये, अगर आप चाहते हैं इसको पॉपअप व्यू में ओपन करना तो आपको यहाँ पर पॉपअप व्यू में क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप पॉपअप व्यू में क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक सब पॉपअप व्यू में ओपन हो जाएगा। तो ये होता है यहाँ पर सबसे पहला फीचर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा है द लॉन्ग लाइफ ऐप, मतलब कि जो ऐप, जो ऐप ऐसी कि जिसकी प्रोसेस बंद ही ना हो, अगर आप चाहते हैं तो आपको उस पर यहाँ पर क्लिक करना है। Using select some app of long time में इफेक्ट सिस्टम, इसको ओके करना है और यहाँ पर कोई भी ऐप पूछेगा तो वो चलती रहेंगी ऐप। ये सारी ऐप आपसे पूछ लेगा, जिस ऐप को आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो उसकी प्रोसेस बैकग्राउंड में भी चलती रहेंगी। उसके बाद दोस्तों नीचे आ रहा है popup view in screen zoom. यहाँ पर क्या होगा, जब भी अगर आप ज़्यादा मल्टी विंडो खोल लेंगे या बोल सकते हैं ज़्यादा पॉपअप में खोल लेंगे, उसके बाद वहाँ पर जितने भी आपके जो कंटेंट है स्क्रीन थोड़ी सी जूम नीचे हो जाएगी ताकि आपको अच्छे से मल्टी विंडो मिल जाए। और ये सबसे ऊपर जो फीचर था, आप दो जगह से ऐसे ओपन कर सकते हैं कोई सी भी ऐप को पॉपअप व्यू में, मल्टी विंडो में। अगर आप यहाँ पर जाएंगे, रिसेंट विंडो पे भी क्लिक करेंगे, आपको किसी ऐप को अगर पॉपअप व्यू स्प्लिट व्यू में करना है, आपको सिंपल यहाँ क्लिक करके रखेंगे और यहाँ पर ड्रॉप कर देंगे तो ये यहाँ पर डायरेक्टली पॉपअप व्यू में ओपन हो जाएगा। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको मिल रहा है मल्टी फोकस ऐप, मतलब कि जो ऐप अगर मान लीजिए आपने ये मैंने पॉपअप में खोल लिया, ये वाली ऐप को मैंने एक पॉपअप में खोल लिया और एक मैंने इसको पॉपअप में खोल लिया। ये दो ऐप मैंने पॉपअप में खोल ली। अब दोनों स्क्रीन साथ साथ पे चल रही है और अगर आप चाहते हैं कि जो ऐप में मैं काम कर रहा हूँ बस उसी पे फोकस रहे और पीछे वाली जो प्रोसेस है वो वहाँ पर बंद हो जाए, तो उसके लिए आप यही वाला फीचर का यूज़ करते हैं, जो कि इसमें लिखा गया है कि जैसे ही आप फोकस चेंज होगा वो उसका काम करना बंद कर देगा। मैं इसको वापस खोल लेता हूँ। तो मल्टी फोकस में ये होता है कि जो ऐप अगर पीछे चली जाएगी तो उस पर फोकस हट जाएगा और उसका काम बंद हो जाएगा। इसके बाद है इन्फ्रेंसिंग मोड, मतलब कि यहाँ पर जब भी आप इसको ऑन करेंगे और पॉपअप व्यू में रहेंगे तो आपका नेविगेशन बटन और वो सब चीज़ें वहाँ पर हाइड हो जाती हैं। स्प्लिट व्यू में जब भी आप स्प्लिट व्यू में ओपन करेंगे तो आपकी जो नेविगेशन बटन है वहाँ पर हाइड हो जाता है। जब भी आप स्प्लिट व्यू में ओपन करेंगे तो आपका नेविगेशन बार वहाँ से हट जाता है, आपको वहाँ दिखेगा नहीं नेविगेशन बार। उसके बाद है इनेबल मल्टी विंडो और ऑल ऐप। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपसे रीस्टार्ट बोलेगा और जो भी मैक्सिमम सारी ऐप आपको पॉपअप व्यू में खोलने के लिए यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको पहले इसको रीस्टार्ट करना पड़ेगा तो ये इनेबल होगा। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिल रहा है popup view swipe screen by swiping down. अगर आप इसको ऑन कर लेंगे, इसके बाद यहाँ पर जो उसके सेंसर दिए गए हैं, अगर आप इसको यहाँ से ऑन करेंगे तो आपको ऊपर दिख रहा होगा साइड में एक ब्लू कलर की रेज दिख रही है दोनों तरफ। अब होगा क्या, जब भी आप यहाँ से इसको ड्रैग करेंगे तो ऑटोमेटिक पॉपअप में आ जाएगा। कोई सी भी स्क्रीन पे होंगे, जब आप इसको यूं करेंगे ड्रैग करेंगे तो सारी ऐप आपकी पॉपअप व्यू में बहुत ईजिली खुल जाएंगी, जो कि बहुत ही शानदार यहाँ पर फीचर दिया गया है। मुझे तो बहुत बहुत मस्त लगा कि कोई भी ऐप को अगर आप पॉपअप व्यू में खोलना चाहते हैं, सिंपली आपको यहाँ कहीं से भी ड्रैग कर देंगे तो फट से वो पॉपअप व्यू में ओपन हो जाएगा, जो बहुत काम का फीचर दिया गया है। उसके बाद और कोई ज़्यादा काम के फीचर नहीं दिए गए हैं यहाँ पर, बस यही फीचर्स थे। मल्टी स्टार का जो सबसे अच्छा फीचर लगा, एक तो पॉपअप व्यू और स्प्लिट व्यू में ओपन करना सिंपली, और उसके बाद जो पॉपअप व्यू एक्शन वाला फीचर है ये तो बहुत शानदार फीचर है। कोई सी भी ऐप में अगर आप जाएंगे, लाइक मैंने यहाँ पर मैसेज ही ओपन कर लिया और यहाँ साइड से ड्रैग करूँगा तो वो फट से यहाँ पर पॉपअप व्यू में ओपन हो जाएगा। तो उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।